hello guys, तो अगर आप भी जो है veterinary counselling 2023 का इंतजार कर रहे हैं स्टार्ट होने का, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में जो है veterinary counselling से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ओके गाइस, तो आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। I hope आपको VCI की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो याद होगी, अगर नहीं है तो आप नोट डाउन करके रख लीजिए। यहाँ पर मैं बता रहा हूँ vci.admission.nic.in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इसी पर पूरे veterinary counselling का जो प्रोसेस है वो होगा। जैसे आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हो तो यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि ये जो है अपडेट यहाँ पर हो चुकी है। अपडेट होने का मतलब है कि जो काउंसलिंग का प्रोसेस है वो जल्दी जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको जो है लेटेस्ट न्यूज़ पे एक नोटिफिकेशन भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप पढ़ भी सकते हो, counselling for admission to BVSc and AH degree course academic year 2023-24 50% VCI quota will be announce soon. तो यानी कि जो अकेडमिक ईयर 2023 का जो काउंसलिंग का प्रोसेस है उसके रिगार्डिंग आपको जल्दी अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज में नोटिफिकेशन भी देखने को आपको मिल जाएगा। तो अब इसकी एक्सपेक्टेड डेट की अगर हम बात करें कि कब तक ये स्टार्ट हो सकती है, देखो ये एमसीसी की काउंसलिंग और ACCC की काउंसलिंग, इन दोनों के बाद स्टार्ट होती है। अभी एमसीसी की काउंसलिंग चल रही है, उसका फर्स्ट राउंड एंड हो चुका है, सेकेंड राउंड स्टार्ट होगा। इसके बाद हमें आयुष काउंसलिंग यानी कि ACCC की काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो देखने को मिलेगा। उसके बाद जो है हमें veterinary counselling का शेड्यूल देखने को मिलेगा। तो ये सबसे let start होती है, बट let start होने का मतलब ये नहीं है कि लेट ही फिनिश हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि veterinary counselling का जो प्रोसेस है वो बहुत ही फास्ट होता है। 20 से 25 दिन के अंदर अंदर veterinary counselling जो है वो फिनिश हो जाती है। अगर इसकी एक्सपेक्टेड डेट की अगर मैं बात करूँ, 15 से 20 अगस्त के बीच में आपको veterinary counselling के रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल अपडेट जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो veterinary counselling कराने की अगर आप सोच रहे हो, इसमें पार्टिसिपेट करने की आप सोच रहे हो, थोड़ा एक्टिव होने की आपको ज़रूरत है, तो इसके लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और लगातार विजिट करते रहिए ताकि जो भी ऑफिशियल अपडेट आए वो तुरंत आपको मिल जाए। बाकी अगर आपको काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी इंक्वायरी करनी है तो आप जो है कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे मैसेज करके भी आप जो है पूछ सकते हो। जो भी आपका डाउट होगा वो वहाँ पर जो है आपका सोल्व किया जाएगा। बाकी अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बाकी आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।